हेलो फ्रेंड तो कैसे हैं आप? स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल kitchen withpreeti में। तो आज मैं आपके लिए एक और नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा। तो ये मैंने ले लिया है मूली, ये एक किलो के लगभग मूली है और साथ में प्याज और एक नींबू। मैं मूली को अच्छी तरीके से पहले से ही धो ली थी। धोने के बाद इस तरीके से मैं घिस लूँगी मूली को। इस तरीके से मैं सभी मूली को कद्दूकस कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। और जो ये ऊपर का भाग है मूली के नीचे वाला पार्ट, उसको मैं बाहर कर दूँगी। ये देखिए इस तरीके से कद्दूकस हो चुकी है मूली। अब बाकी जितनी मूली बची हुई है उसको भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये देखिए। तो आज मैं moolikaparatha बनाऊँगी एकदम अलग तरीके से, इसलिए लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने जो मूली का पानी है, मूली के अंदर जो रहता है पानी, उसको इस तरीके से दबाते हुए एकदम पूरा दबा के पूरा उसको सूखा कर ली हूँ। ये देखिए, देखिए कितना पानी निकल रहा है। ये देखिए इतना पानी निकला हुआ है। एकदम अच्छे से दबाएँगे ताकि जितना पानी है मूली का सब बाहर निकल जाए, ताकि हमें पराठा बनाने में आसानी रहे। या तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, नहीं तो इसको आधे से एक घंटे के लिए एक तरफ करके इसका पानी निकाल सकते हैं। नहीं तो आप एक कॉटन कपड़े में भी इसको डाल के उसको पूरा निचो सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने हाथ से ही पूरा निकाल दिया है। ये देखिए एक कटोरी ले ली हूँ। अब इस पानी को मैं फेंकूँगी नहीं, इसे मैं यूज़ करूँगी। तो ये देखिए एक कटोरी के लगभग ये मूली का पानी निकल चुका है। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो एक कढ़ाई ले ली हूँ, उसमें एक बड़े चम्मच के लगभग मैंने सरसों का तेल डाला है। उसके बाद आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा राई और मिर्ची टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने तीन मिर्ची को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और साथ में इसमें ऐड कर दी कड़ी पत्ता। अब इसको मैं थोड़ी देर के लिए भून लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए थोड़ा सा भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर दी प्याज। प्याज को भी ज़्यादा नहीं पकाएँगे, जब तक इसका कच्चापन चला नहीं जाता तब तक पकाएँगे। तो ये देखिए मैंने प्याज को अच्छी तरीके से पका लिया है। तो अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी मूली जो मैंने कद्दूकस करके और साथ में इसका पूरा पानी बाहर निकाल दिया है। अब इसको सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से चलाते हुए चारों तरफ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मूली एकदम सूखी सूखी और एकदम अलग-अलग सी दिख रही है।
ये नया ट्रिक है, इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, पराठा बनाने में एकदम आसानी रहेगा। अब डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। ध्यान रहे कि नमक हम अभी ऐड नहीं करेंगे। अब इन सभी को फिर से मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फ्लेम को मीडियम ही रखूँगी। ये देखिए इस तरीके से मैं सभी को मिक्स कर ली। अब इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, जैसे ही मिक्स हो जाएगा तो हम इसे बंद कर देंगे फ्लेम को। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और मूली का कच्चापन भी चला गया है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल के इसे थोड़ी देर के लिए कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए इस तरीके से मैंने चारों तरफ प्लेट में फैला दिया है। अब चलते हैं आटा गूँथने। तो मैंने ये दो कप के लगभग आटा ले लिया है। ये देखिए अब इसे मैं गूँथ लूँगी। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी अजवाइन। अजवाइन एक चम्मच के लगभग है। थोड़ा सा क्रश करने के बाद इसमें ऐड कर दूँगी और साथ में ऐड करूँगी स्वादानुसार नमक। अब नमक ऐड करने के बाद इन सभी को मैं अच्छे से मिला लूँगी। ये देखिए इस तरीके से सभी को मिला लिया है। और ये मैं जो मूली का पानी निकाली थी, अब इसी पानी से मैं आटा को गूँथूँगी और अगर एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत रहेगी तो मैं एक्स्ट्रा पानी यूज़ करूँगी। तो ये मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाला है और इस तरीके से डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। ये देखिए एक कटोरी मैंने पूरा मूली का पानी डाल दिया है और हमें उतने ही पानी की ज़रूरत थी तो मैंने उतने ही पानी में आटा को गूँथ लिया है। अगर आपको और लगे तो आप ले सकते हैं एक्स्ट्रा पानी। तो ये देखिए मैंने गूँथने के बाद 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। 10 मिनट होने के बाद ये देखिए हमारा आटा एकदम सेट हो चुका है। अब इस तरीके से करते हुए थोड़ी देर के लिए और गूँथ लेंगे। ये देखिए एकदम सेट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला पाउडर और स्वादानुसार नमक। ध्यान रहे कि एकदम ठंडा होने के बाद ही हम डालेंगे और साथ में आधा कटा हुआ नींबू। अब इन सभी को मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए लास्ट में ही हम नमक और चाट मसाला पाउडर डालेंगे। पहले डालने से ये होगा कि पानी मूली का है, मूली पूरा पानी छोड़ने लगेगी, इसलिए हम लास्ट में डालेंगे नमक। अब ये आटा की लोई मैंने बना लिया है, थोड़ा सा लोई बड़ा ही बनाएंगे। ये देखिए इतनी बड़ी बड़ी मैंने लोई बना ली है। अब इस तरीके से गोल शेप में करते हुए ये देखिए इस तरीके से मैंने लोई तैयार कर ली है।
अब ये इस तरीके से थोड़ा सा मैंने आटा लगाया हाथ में, उसके बाद गोल शेप में इस तरीके से घुमाते हुए एक कटोरी का शेप दे देंगे। ये देखिए, अब इस शेप में मैं मूली का जो स्टफिंग मूली की बना के रखी थी, अब इसको इसमें डालूँगी। ये कम से कम दो चम्मच के, बड़े चम्मच के लगभग मैंने डाल दिया है और इस तरीके से दबाते हुए इसे राउंड शेप में इस तरीके से करेंगे। ये देखिए, ये अब हमारी लोई बन चुकी है और थोड़ा सा आटा उसमें डालेंगे चौकी में। उसके बाद ऐसे दबाते हुए हल्के हाथों से फिर हम इसमें आटा लगाएँगे। आटा लगाने के बाद बेलन की सहायता से इस तरीके से हम बेलेंगे और ध्यान रहे कि हम इसे हल्के हाथों से ही बेलेंगे। और इधर मैंने तवा को चढ़ा दिया था और उसके ऊपर मैंने डाल दिया था एक चम्मच के लगभग तेल और ऊपर से जो मैंने रोट पराठा बना के रखा था बेल के उसको रख दी। ये देखिए, इस तरीके से मैंने दोनों तरफ़ से पराठा को मैंने सेक लिया है। आप चाहे तो बटर भी ले सकते हैं, मैंने रिफाइन ऑयल ऑयल यूज़ किया है, या तो फिर आप घी भी ले सकते हैं। ये देखिए, पराठा कितना सुंदर दिख रहा है और कितने अच्छे से पका हुआ है, एकदम बहुत ही टेस्टी पराठा बन के तैयार हो चुका है। तो ये मैंने दूसरे तरीके से मैं बता रही हूँ कैसे बेल सकते हैं। तो ये मैंने छोटी सी लोई ले ली है, उसे जैसे रोटी बेलते हैं उस तरीके से मैं बेल ली हूँ। ये देखिए, अब दूसरी लोई फिर से एक छोटी सी ले ली हूँ। अब इसमें भी मैं आटा लगा के इस तरीके से मैं लोई बना के उसकी रोटी बना ली हूँ। ये देखिए, इस तरीके से बेल ली हूँ और उसके ऊपर से ये जो मैंने मूली का स्टफिंग बनाया है उसको चारों तरफ़ से इस तरीके से फैलाने के बाद जो दूसरी रोटी मैंने पहले ही बेली थी उसको ऊपर रख के चारों साइड से अच्छे से दबा देंगे। ये देखिए इस तरीके से, फिर उसके बाद ऊपर से दबाएँगे और फिर बेलन की सहायता से थोड़ा सा हम हल्के हाथों से बेल लेंगे और फिर हम इसे तवे पे रख के सेक लेंगे। आपको जो तरीका सही लगे आप उस तरीके से mooli ka paratha बना सकते हैं, या तो जो मैंने पहले बताया था उस तरीके से, या तो फिर इस तरीके से ये जो मैंने दूसरी बार बताया है, ये देखिए इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। ये देखिए एकदम बहुत ही अच्छा पराठा दिख रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी और कुरकुरापन रहेगा।
तो फ्रेंड, कैसी लगी है हमारी रेसिपी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारे चैनल में नए हैं तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ये देखिए, ये मेरा दूसरा पराठा है, इस तरीके से दिख रहा है। बहुत ही टेस्टी पराठा बनके मूली का तैयार हो चुका है। और ये देखिए दूसरा पराठा है। आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ या तो सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन में, लंच के, लंच में, डिनर में कभी भी बना सकते हैं। Bye bye.